Hello and Jai Hind student, welcome once again to your own channel sir Tarun Rupani. और वार्म वेलकम है मेरे Rising Stars का। Rising स्टार एक डेडिकेटेड बैच है जो मैंने ICSE class 9th के लिए बनाया है। इसमें सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ ICSE class 9th के स्टूडेंट्स के लिए लेसन वीडियोस हैं, नोट्स हैं, और मैंने इसका एक डेडिकेटेड WhatsApp group और Telegram Channel ऑलरेडी बना दिया है। डिस्क्रिप्शन में जाएं, इसका लिंक दिया होगा और जरूर ज्वाइन करें यह WhatsApp group या Telegram Channel, और सारे नोट्स, लेसन वीडियोस, लेटेस्ट सारी जानकारी ICSE class 9th की जानें। और अगर आपने, यस, अगर आपने और आपके फ्रेंड्स ने मिलकर मुझे कमेंट में बताया कि कौन सा चैप्टर आप लाइव डिस्कस मेरा करना चाहते हैं, तो मैं आपके साथ लाइव वीडियो भी ज़रूर बनाऊंगा। तो लेट्स स्टार्ट दिस सेशन. और आज का सेशन है Civics का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर Elections. तो इलेक्शन क्या होता है, इलेक्शन और इलेक्शन के टाइप्स क्या होते हैं, हमारे देश में जो इलेक्शन हो रहा है वो कौन करा रहा है, कैसे करा रहा है, आइए इसी पे जानते हैं पूरा ये चैप्टर Elections. मैं स्मॉल कर देता हूं अपने वीडियो को और स्टार्ट करता हूं जी। तो इलेक्शन, अगर आपके क्लास में आपको इलेक्ट करना हो, चुनना हो अपने में से ही, अपने ही ग्रुप ऑफ स्टूडेंट में से किसी एक को एज अ मॉनिटर, तो टीचर कहती है चलिए सारे बच्चे वोट डालिए कि राहुल मॉनिटर बनेगा कि सोहन बनेगा। तो आप लोग क्या करते हो, अपना अपना वोट देते हो। जो व्यक्ति, यस, राहुल या सोहन में से जिसको ज़्यादा वोट्स मिल जाते हैं और वो आपका मॉनिटर बन जाता है। क्या यही चीज़ हमारे देश में भी हो रही है? क्या यही चीज़ हमारे लोकसभा में, यही चीज़ हमारे विधानसभा में हो रही है? जी हाँ। हम, हम मतलब जो 18 साल के अधिक लोग हैं, 18 इयर्स एंड अबव के लोग हैं, जिसको हम लोग कहते हैं यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, इनको अधिकार होता है कि ये अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को वोट देके चुने, समझ गए, और यही हमारी गवर्नमेंट बनते हैं। चलिए बुकिश स्टार्ट करते हैं। इलेक्शन, तो इलेक्शन क्या है? इलेक्शन एक तरीका है, प्रोसीजर है जिससे पीपल चूज करते हैं। कैसे चूज करते हैं? वोटिंग करके चूज करते हैं। किसको? टू रिप्रेजेंट द वोटर. एक रिप्रेजेंटेटिव को चूज करते हैं जो क्या करेगा, जो सरकार चलाएगा, रनिंग द गवर्नमेंट करेगा। और कोई भी पॉलिटिकल पार्टी, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी या उसका कॉम्बिनेशन जिसको सबसे लार्जेस्ट नंबर ऑफ वोट्स मिलेंगे वही बनाएगा देश में सरकार और वही देश को रूल करेगा। आइए टाइप्स ऑफ इलेक्शन के बारे में जानते हैं। दो ब्रॉड टाइप के elections हैं। सबसे पहला टाइप हम जानेंगे पहले डायरेक्ट इलेक्शन, तो जिसमें पीपल ऑफ इंडिया हाँ डायरेक्टली अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को इलेक्ट कर देते हैं। लोकसभा में भी ऐसा होता है, करते हैं, हाँ आप जानते हैं दिल्ली में है लोकसभा। और दूसरा होता है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज, जिनको हम विधानसभा के नाम से भी जानते हैं। ये इसीलिए लोकसभा को नाम भी दिया गया है हाउस ऑफ पीपल, क्योंकि लोकसभा में लोगों द्वारा उनके प्रतिनिधि चुने जाते हैं। क्या प्रधानमंत्री कौन है आप जानते हैं? मेंबर ऑफ लोकसभा। तो हाउस ऑफ पीपल, लोगों के द्वारा चुने गए व्यक्ति जो लोगों को, देश को रूल करेंगे। तो जो मेंबर्स होते हैं, जब हम चुनते हैं 18 इयर्स के अधिक के लोग चुनते हैं, हाँ आपको चुनने का अधिकार नहीं है, आपको, यस जो मेरा लेसन सुन रहे हैं Rising Stars, आपको नहीं है। तो जो लेजिस्लेटिव असेंबलीज के मेंबर होते हैं उनका नाम होता है एमएलएज, आपने सुना ही होगा, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज। इनको directly people of the state चुनते हैं। यस, जैसे हम लोग यूपी में हैं तो हम यूपी के एमएलएज को इलेक्ट करेंगे। सिमिलरली जो मध्य प्रदेश में होंगे वह मध्य प्रदेश की असेंबली के लिए मेंबर्स को चुनेंगे। The members of the Lok Sabha are called as MP G, MP that is member of Lok Sabha. और आप जानते हैं कि हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर जी वो एमपी भी हैं और पीएम भी हैं। पीएम तो प्राइम मिनिस्टर हो गया और एमपी मेंबर ऑफ लोकसभा, याद रखेंगे आप। और कहां से हैं? वाराणसी से। जी, वाराणसी में उन्होंने चुनाव लड़ा और जीता। फिर आते हैं इनडायरेक्ट इलेक्शन। तो इनडायरेक्ट हमारे देश में elections ऑफ the Vidhan Parishad. Sir ये विधान परिषद कहाँ होता है? हर स्टेट में, हर बड़े स्टेट में, जी सब स्टेट में नहीं है, याद रखिएगा, हर बड़े स्टेट में विधान सभा के साथ विधान परिषद भी है। और यूनियन लेवल पर अर्थात कंट्री लेवल पर राज्यसभा। जी जैसे लोकसभा है हाउस ऑफ द पीपल, वैसे राज्यसभा है काउंसिल ऑफ स्टेट्स। इसमें जो मेंबर्स होते हैं इनका इलेक्शन इनडायरेक्ट होता है, अर्थात इनके रिप्रेजेंटेटिव्स को पीपल इलेक्ट नहीं करते हैं। इसका मतलब जो 18 साल या उससे बड़े के लोग होते हैं, अर्थात हम लोग जी आपके मम्मी पापा, इनको इलेक्ट नहीं करते हैं। न तो विधान परिषद के लोगों को इलेक्ट करते हैं, न तो राज्यसभा के मेंबर्स को इलेक्ट करते हैं। तो इनको इलेक्ट कौन करता है, आओ देखते हैं। तो राज्यसभा के मेंबर्स टोटल होते हैं 250, जिसमें से 238 मेंबर्स को इलेक्ट करते हैं। कौन? ये लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर। इनको तो हमने इलेक्ट किया था, याद करिए स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज के मेंबर्स को, जिनको हम लोग एमएलएज बोलते हैं, इन एमएलएज का काम है ये मेंबर ऑफ राज्यसभा इलेक्ट करते हैं। ये रहा एक, एक इमेज पे आप देख पा रहे हैं, ये सब देखिए कौन है, हाँ, मेंबर्स ऑफ द पार्लियामेंट हैं, जो कि फर्दर क्या कर रहे हैं, राज्यसभा के मेंबर्स को इलेक्ट कर रहे हैं। Members of, yes, members of legislative assemblies हैं। हाँ, मैंने पार्लियामेंट कहा नहीं, लेजिस्लेटिव असेंबलीज। और दी रिमेनिंग 12 मेंबर्स, राज्यसभा की बात करता हूं, 250 मेंबर हैं, जिसमें से 238 मेंबर्स को लेजिस्लेटिव असेंबलीज के मेंबर इलेक्ट करते हैं, 12 को प्रेसिडेंट अपने आप से नॉमिनेट कर देता है, जो कि किसी न किसी फील्ड के एक्सपर्ट होते हैं, चाहे वो लिटरेचर में हो, साइंस में हो, आर्ट में हो या सोशल सर्विस में हो। आप जानते हैं हमारे देश में प्रेसिडेंट का इलेक्शन, वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन कैसे होता है? जी, इनडायरेक्ट होता है। इसका मतलब है प्रेसिडेंट को हम नहीं चुनते हैं, प्राइम मिनिस्टर को तो हमने चुन लिया। देखिए एक सीन में, यस, एक इमेज मैंने आपके पास रखी है यहाँ पर, यस, इस फोटो में आप देख पाएंगे कि इलेक्शन ऑफ द प्रेसिडेंट हो रहा है। इतना देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, इलेक्शन ऑफ द प्रेसिडेंट, और वोट कौन कर रहे हैं? स्वयं मोदी जी कर रहे हैं। और यहाँ तो अलग अलग मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, ये सब क्या हो रहे हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट क्या कर रहे हैं, इनडायरेक्ट इलेक्शन। किसका? प्रेसिडेंट का। तो president of India hmm, Shri Ramnath Kovind ji is elected, इस समय है, is elected indirectly by the members of the electoral college. क्या कोई कॉलेज है जहां पढ़ाई होती है? नहीं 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 नहीं, इलेक्टोरल कॉलेज बस एक अरेंजमेंट है जिसमें सारे इलेक्टेड मेंबर्स, सारे चुने हुए लोग जिनको हमने वोट दिया था, वो दोनों हाउसेस के, लोकसभा के और राज्यसभा के, दोनों हाउस के इलेक्टेड मेंबर्स और elected members of the legislative assemblies, ये जाकर के चुनते हैं, ये इलेक्ट करते हैं मिलकर के देश का राष्ट्रपति, हमारा प्रेसिडेंट श्री रामनाथ कोविंद। आइए अब वाइस प्रेसिडेंट की बात करें तो वाइस प्रेसिडेंट को भी, वाइस प्रेसिडेंट को भी डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होता है, वाइस प्रेसिडेंट का भी इलेक्शन इनडायरेक्ट होता है। अगेन यहां पे इमेज में देखिए वेंकैया नायडू, हाँ वेंकैया नायडू, एम वेंकैया नायडू, ये हमारे देश के वाइस प्रेसिडेंट हैं। हाँ, आप पहचानते होंगे वेंकैया नायडू जी वेंकैया नायडू जी का भी इलेक्शन इनडायरेक्ट हुआ था। आप इमेज में मोदी जी को और अमित शाह जी को देख पाएंगे। तो वाइस प्रेसिडेंट, मैंने नाम ले लिया वेंकैया नायडू जी का, इनका भी इलेक्शन कौन करता है? Both house of the parliament के इलेक्टेड मेंबर्स। याद रखिएगा, नॉमिनेटेड मेंबर्स नहीं, जिनको हमने चुना उनको ये अब चुनते हैं, ठीक है। हमने जिनको इलेक्ट किया वो अब आगे जाकर के वाइस प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट इलेक्ट करते हैं। याद रखिएगा, वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में स्टेट लेजिस्लेचर के मेंबर्स पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, जबकि प्रेसिडेंट के इलेक्शन में elected members of state legislative assemblies participate करते हैं। क्लियर है जी? अब आपको बताना है जी, आपको बताना है what is the term of office of the president. President कितने साल के लिए चुना जाता है? हम्म, सोचिए, सर्च करिए और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। मैं हर एक Rising Stars का, मैं हर एक स्टूडेंट के कमेंट का जरूर जवाब दूंगा। मुझे यकीन है ये आपको आंसर मालूम होगा, नहीं मालूम है तो थोड़ा सर्च करिए जी, term of office of the president. आइए अब जानते हैं कुछ और टाइप्स के इलेक्शन, जैसे जनरल इलेक्शन। जनरल मतलब पूरे देश का इलेक्शन। तो सरकार इलेक्शन कराती है मेंबर्स ऑफ लोकसभा, क्योंकि जब पांच साल पूरे कर लेते हैं, हाँ पांच साल जब पूरे कर लेते हैं तो उसके बाद फिर से पूरे देश में चुनाव एक साथ होता है। नाम है जनरल। नाम से ही समझ में आ रहा है। क्या आपको मालूम है कि हमारा पिछला इलेक्शन कब हुआ था? तो हमारा पिछला जनरल इलेक्शन, हाँ पिछला जनरल इलेक्शन 2014 में हुआ था। 2014 में बीजेपी गवर्नमेंट इलेक्ट होके आ गई थी। फिर 2019 में जब इनका 5 ईयर कंप्लीट हुआ, फिर इलेक्शन हुआ और दोबारा बीजेपी गवर्नमेंट, हाँ जिसको एनडीए अलायंस के नाम से जाना जाता है, वो फिर से इलेक्ट हो गई। मतलब अब 2024 में आएगा नेक्स्ट जनरल इलेक्शन 2024 में आएगा, क्योंकि 2019 के बाद अगर 5 साल ऐड करेंगे तो 2024 आएगा। तब तक मोदी जी आपके प्रधानमंत्री हैं जी। तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज भी चाहे तो पार्लियामेंट के साथ अपना इलेक्शन करा सकते हैं। दूसरा टाइप का इलेक्शन जानते हैं, मिड टर्म इलेक्शन। अब नाम से समझ में आ रहा है, मिड मतलब बीच में। तो कभी-कभी क्या होता है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज या लोकसभा बीच में ही डिसॉल्व हो जाती हैं। हाँ, उनका 5 साल कंप्लीट नहीं हो पाता है, कोई भी रीजन हो सकता है, जैसे सरकार गिर गई हो। हाँ, अटल बिहारी वाजपेयी जी के साथ ऐसा ही हुआ था, उनकी सरकार नहीं चल पाई थी। तो जब पार्लियामेंट में किसी गवर्नमेंट के पास मेजॉरिटी नहीं होती है, हाँ फुल सपोर्ट नहीं होता है, तो वो पांच साल नहीं चल पाती है। तो जब वो फुल फाइव ईयर नहीं कर पाएगी तो बीच में इलेक्शन कराना पड़ेगा, ताकि फिर कोई नई सरकार आए जो आगे पांच सालों तक गवर्नमेंट चला सके। इस इलेक्शन को कहते हैं जो नए, फिर से नए हाउस के लिए इलेक्शन होता है, नाम है मिड टर्म इलेक्शन। एक और टाइप का इलेक्शन भी है, हम्म, बाई इलेक्शन। जब कोई सीट, किसी मंत्री का पद नहीं, किसी मेंबर का पद खाली हो जाए, अब वो मेंबर लेजिस्लेटिव असेंबली का मेंबर हो जी, चाहे वो लोकसभा का मेंबर हो, हाँ कैसे वैकेंट हो गया, कैसे वो पद खाली हो गया, भाई मौत तो पूछ के आती नहीं है, या वो खुद ही रिजाइन कर दे, है ना, अपने टाइम पीरियड पांच साल के टर्म होने से पहले ही उसने रिजाइन कर दिया, क्या होगा सोचिए, उसकी जगह तो खाली हो जाएगी। क्या हम लोग वेट करेंगे अब अगले पांच साल के लिए? नहीं, तब तक उसकी प्लेस को फिल करने के लिए बाय इलेक्शन होगा जी, बाय इलेक्शन। तो बाय इलेक्शन में क्या होता है, बाय इलेक्शन में उस वैकेंसी को फिल कर देते हैं जिसमें बीच में कोई कैंडिडेट मर गया, यस डेथ हो गया, रिजाइन हो गया, है ना, और टर्म पूरा नहीं कर पाया। तो अब ये जो इलेक्ट होके आएगा आदमी, ये कब तक रहेगा? तो ये जो इलेक्टेड पर्सन है ये ऑफिस में रहेगा जब तक कि अनएक्सपायर्ड, अर्थात जितना टर्म ड्यूरेशन बचा है। Got it? तो इसका मतलब है इसको पांच साल का मौका नहीं मिलेगा जो बाय इलेक्शन में व्यक्ति जीत के आया है। अब आते हैं इलेक्शन कमीशन के बारे में जानते हैं। क्या आप इमेज देख पा रहे हैं हमारे देश के करंट इलेक्शन कमिश्नर का? जी, तो करंट इलेक्शन कमिश्नर जो वर्तमान में इलेक्शन कमिश्नर हैं सुशील चंद्रा जी, जी आप उनकी इमेज देख पा रहे हैं। तो इलेक्शन कमीशन कौन है? तो इलेक्शन कमीशन एक ऑटोनॉमस बॉडी है। कौन सी बॉडी है? ऑटोनॉमस, अर्थात खुद ब खुद चलने वाली बॉडी है। ऑटोनॉमस का मतलब ये कि ये खुद ब खुद क्या करती है, रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाती है और देश में फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराती है। क्या कराती है? Free and fair conduct of elections कराती है। हमारे देश का कॉन्स्टिट्यूशन इसको पावर देता है जी, पूरे पावर है इसके पास आर्टिकल 324 से लेके 329 तक। तो कैसी बनी है?
कैसे कॉम्पोजिशन हुआ है इलेक्शन कमीशन का? तो इलेक्शन कमीशन के हेड, जिसको हम कहते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर, मैंने बताया सुशील चंद्र जी इस समय हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, ये सबसे टॉप में होते हैं जी। इसका मतलब है कि इलेक्शन कमीशन का हेड कौन है, सबसे टॉप मोस्ट कौन है, तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर। और इनके साथ कौन होते हैं? इनके साथ थ्री मेंबर्स हैं, जिसमें से एक ये स्वयं हो गए चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो कमिश्नर्स और होते हैं। तो इन तीनों का अपॉइंट कौन करता है जी? ये सुशील चंद्रा जी को अपॉइंट किसने किया? तो इनको अपॉइंट किया है प्रेसिडेंट ने। प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं इसको, प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं chief election commissioner and other commissioners को। और ये किसके बेसिस पे होता है? ये प्राइम मिनिस्टर के रिक्वेस्ट के बेसिस पे होता है। याद रखिएगा, नाम तो प्रेसिडेंट का होता है, क्योंकि प्रेसिडेंट सिर्फ नाम का नॉमिनल हेड है, एक्चुअल काम किसका कौन कर रहा है पीछे, पर्दे के पीछे का कलाकार है प्राइम मिनिस्टर। याद रखिएगा इस बात को। आइए टर्म ऑफ ऑफिस जाने चीफ इलेक्शन कमिश्नर का। तो हमारे देश में पार्लियामेंट ने एक एक्ट पास कर 1994 में, हाँ, क्या किया है, इलेक्शन कमीशन को बहुत पावर दे रखे हैं। जैसे इलेक्शन कमीशन पांच साल के लिए, सॉरी छह साल के लिए अपॉइंटेड होते हैं। देख रहे हैं, टर्म ऑफिस पांच साल नहीं है, छह साल है, जबकि लोकसभा का टर्म ऑफ ऑफिस पांच साल है, स्टेट लेजिस्लेचर का दैट इज असेंबली का पांच साल है। ठीक है, तो छह साल इनका टर्म ऑफ ऑफिस है। और इस टेन्योर के दौरान अगर इनकी एज 65 आ गई तो, तो इनको अपना ऑफिस छोड़ना पड़ेगा जिस दिन 65 ईयर के हो जाते हैं। एग्जाम्पल से बताऊं, जैसे सुशील चंद्रा जी का बारे में बताया हमने जी, सुशील चंद्रा हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं। अब मान लेते हैं कि इनकी अभी करंट एज 62 ईयर है। हाँ, लेट से, मैं जानता नहीं हूं, मैं आपको एग्जाम्पल से समझा रहा हूं, ठीक है। लेट से इनकी एज 62 ईयर है, तो इनको 6 साल नहीं मिलेंगे आगे, क्योंकि तीन साल बाद ही, तीन साल बाद ही इनकी एज हो जाएगी 65, और जिस दिन इनकी एज 65 ईयर हो जाएगी ओवर जी, इनको अपना पद खाली करना पड़ेगा। और अगर कोई, यस मैंने कहा था कम उम्र का व्यक्ति होगा, लेट से कोई 58 ईयर का ही व्यक्ति है, तो 6 ईयर बाद उसकी एज कितनी आएगी, 6 ईयर बाद भी उसकी एज होगी 64, अर्थात वो पूरे सिक्स ईयर तक क्या करेगा, अपने पोस्ट पे बना रहेगा। समझ गए आप क्या कहना चाहते हैं ना, कि सिक्स ईयर और सिक्सटी फाइव ईयर, ये रूल है। आइए इनकी सैलरी, तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सैलरी उतनी ही होती है जितनी सुप्रीम कोर्ट के जज की होती है। देखा, इसका मतलब है इनका पद सुप्रीम कोर्ट के जज की तरह है, है ना। और साथ में इनको पेंशन भी मिलेगी रिटायर होने पे। और किसी भी वजह से अगर चीफ इलेक्शन कमीशन, कमिश्नर और अदर दो कमिश्नर्स जो हमने बताए, टोटल तीन कमिश्नर्स होते हैं, इनके बीच में अगर कोई मतभेद होगा, यस कोई डिफरेंसेस होगा, तो वो मेजॉरिटी से डिसाइड करेंगे, क्योंकि तीन लोग हैं, जो भी दो किसी पक्ष में बात करेंगे वो बात मान ली जाएगी। समझ गए ना, ताकि उनके बीच में भी डिस्प्यूट न रहे। तो आइए अब powers of the election commission जानते हैं। याद रखिएगा, पूरे देश का चुनाव पूरे भारत में, चाहे वो स्टेट इलेक्शन हो चाहे वो जनरल इलेक्शन हो, कराने वाली बॉडी का नाम है, नाम है इलेक्शन कमीशन। ठीक है, चलिए इनके पावर्स के बारे में जानते हैं। तो हमारे देश में कानून है, हाँ कानून है representation of people amendment act 1996। जी यही कानून इनको यह पावर देता है। ये कानून कौन बनाया है? जी हमारी पार्लियामेंट। हमारी पार्लियामेंट ने इलेक्शन कमीशन को पावर दे रखे हैं। जी सबसे पहला पावर क्या है इनके पास, कि इलेक्टोरल रोल्स प्रिपेयर करना, और क्या, फोटो आईडी कार्ड प्रिपेयर करना। स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे फोटो आईडी कार्ड्स। जी ये बड़ा कॉमन है, आपके मम्मी पापा का भी बना होगा। मैं लिख देता हूँ पी आई सी, जरूर मांग करके एक बार चेक करिएगा, देखेंगे आपकी मदर या फादर जो कि अठारह साल से ऊपर हैं सब लोग, उनका फोटो, उनका सारा डिटेल इसके अंदर होगा। ये है वोटर आईडी कार्ड, जी फोटो आईडी कार्ड। और इलेक्टोरल रोल क्या होता है, आइए इसके बारे में बताते हैं। तो इलेक्टोरल रोल एक तरह की वोटर लिस्ट होती है। इसमें वोटर्स का नाम होता है, उनके फादर का नाम होता है, एज होती है, वो मेल है कि फीमेल है, ये सारी जानकारी होती है। कौन बनाता है? अगेन इलेक्शन कमीशन बनाती है। इलेक्शन कमीशन अपने एरियाज के एलिजिबल वोटर्स को, अर्थात जिनकी एज एलिजिबल, अर्थात जो अठारह साल के हो गए हैं, इसका मतलब जब तुम भी, यस Rising Stars भी मेरे अठारह साल के हो जाएंगे तो क्या होगा, तब उनको भी, उनको भी उनका नाम वोटर लिस्ट में शामिल मिलेगा। अपने आप वोटर लिस्ट में नाम शामिल हो जाएगा और आप जब अप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा वोटर आईडी कार्ड, जिसमें आपकी फोटो और आपकी पूरी जानकारी। अब आप वोट दे सकते हैं, पर अभी नहीं, एटीन ईयर के बाद। याद रखिएगा, डायरेक्ट इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे आप, ठीक है। दूसरा फंक्शन, दूसरा power of the election commission, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनका रिकॉग्निशन अर्थात उनको परमिशन देना, उनका रजिस्ट्रेशन करना, दोनों ही काम किसका है? इलेक्शन कमीशन का है। आप जानते हैं हमारे देश में पॉलिटिकल पार्टीज के पास अपने खुद के सिंबल्स हैं। क्या ये सिंबल उन्होंने अपनी मर्जी से ले लिया? नहीं, ये सिंबल उनको ग्रांट किया इलेक्शन कमीशन ने। इलेक्शन कमीशन दो तरह के सिंबल्स रखता है, एक फ्री सिंबल्स होते हैं जो कोई भी ले सकते हैं और कुछ रिजर्व्ड सिंबल्स होते हैं। क्या आप इस सिंबल को पहचानते हैं? ये किसका सिंबल है? ये सिंबल है टीएमसी का, तृणमूल कांग्रेस, जिसकी लीडर है ममता बनर्जी। इसको तो आप श्योरली जानते होंगे, ये तो मुझसे मत कहिएगा। हाँ, ये बीजेपी का है, कमल का फूल, हाँ, मोदी जी की पार्टी का सिंबल है। और ये हाथ का निशान इंडियन नेशनल कांग्रेस, राहुल गांधी, सोनिया गांधी जी और प्रियंका वाड्रा। घड़ी किसका है? घड़ी है एनसीपी का, और ये दोनों सीपीआई और सीपीएम नाम की पार्टीज का है, सीपीआई और सीपीएम। और हाथी किसका है जी? बहुजन समाज पार्टी। तो इस तरह से ये सिंबल्स फिक्स्ड हैं, क्योंकि ये नेशनल पार्टीज हैं जो पूरे देश भर में चुनाव लड़ सकती हैं। इनको ये सिंबल जो दिया गया है, किसी और को ये सिंबल नहीं दिया जाता है, जो सिंबल इनके पास, ये रिजर्व सिंबल हो गए। और फ्री सिंबल्स उनको दिया जाता है जो किसी भी पार्टी के थ्रू चुनाव नहीं लड़ रहे। और याद रखिएगा, सिंबल देने का पावर किसके पास है, कौन डिसाइड करेगा किसको कौन सा सिंबल मिलेगा? तो चीफ इलेक्शन कमीशन अर्थात इलेक्शन कमीशन डिसाइड करेगा। अच्छा, फिक्सिंग दी डेट, चुनाव की तारीख देना, फिक्स करना और चुनाव को कंडक्ट कराना। अच्छा, गवर्नमेंट के पास पावर है क्या करने का कि चुनाव कराने का? गवर्नमेंट डिक्लेयर कर सकती है कि हम चुनाव कराना चाहते हैं, ये पावर है, बट डेट कब होगा ये गवर्नमेंट के पास पावर नहीं है। समझ गया ना? मोदी जी ये तो कह सकते हैं कि हम सरकार अपनी बर्खास्त करते हैं, बट चुनाव कब होगा, उसकी एग्जैक्ट डेट क्या होगी, ये मोदी जी डिसाइड नहीं करेंगे, इलेक्शन कमीशन करेगा। तो एग्जैक्ट डेट किसके हाथ में है? इलेक्शन कमीशन के हाथ में। आइए अगला function, ensuring free and fair election. देश में फ्री इलेक्शन कराना मतलब लोगों को किसी भी तरह का कोई परेशानी ना हो, आज़ादी हो सबको अपने तरह से वोट देने की, और फेयर कराना किसी भी भेदभाव के बिना। तो इलेक्शन कमीशन इसके लिए कोड ऑफ कंडक्ट बनाती है, पार्टीज के लिए, कैंडिडेट्स के लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाती है, ताकि किसी भी व्यक्ति को, आम व्यक्ति को जो वोट देने जा रहा है उसे किसी का डर भय न हो वोट देने के दौरान। जी।
अब आता है कैसे फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराती है, ये हम लोग जानते हैं। आइए, फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराने के लिए इलेक्शन कमीशन कुछ कोड एंड कंडक्ट बनाती है। इलेक्शन कमीशन ऑब्जर्वर भेजती है अपने। ये कौन होते हैं? ऑब्जर्वर वो होते हैं जो इलेक्शन के टाइम पर जाते हैं, वोटिंग चेक करते हैं, ये चेक करते हैं कहीं कहीं कोई वायलेंस तो नहीं हो रहा है। एक्चुअल ग्राउंड पे जाते हैं जहां पर वोटिंग हो रही होती है। अगर किसी ने बूथ कैप्चरिंग तो नहीं कर दी है, अर्थात कहीं ने बूथ पे कब्जा नहीं कर दिया। ये बूथ क्या होता है? हाँ, ये बूथ क्या होता है? बूथ वो प्लेस है जहां पर एक्चुअल वोटिंग हो रही है, ठीक है। और इलेक्शन कमीशन उस प्लेस का चुनाव कैंसिल कर सकता है अगर उसे पता चले कि यहाँ पे कोई मैल प्रैक्टिसेस हुई है, यहाँ कोई चीटिंग हुई है। ये उनके पास पूरा पावर है। और तो और रिप्रेजेंटेटिव कानून, ये जो पीपल्स वाला एक्ट है, यह सिवियर पनिशमेंट देता है बूथ कैप्चरिंग करने वालों को। इसका मतलब है कि कोई अगर बंदूक के बल पे चाहे कि मैं चुनाव वाले एरिया को कब्जे में कर लूँ, हाँ, इन लोगों को अपने कब्जे में कर लूँ, डरा धमका लूँ, तो बहुत स्ट्रिक्ट कानून है। आइए और फंक्शंस जानें इलेक्शन कमीशन के बारे में। तो इलेक्शन कमीशन पोलिंग ऑफिसर्स को अपॉइंट करता है। आप ध्यान से देखिए, ये लेडीज के हाथ में कुछ बैग है बड़ा सा, ये दिख रहा है जी, ये बड़ा सा बैग है, देखिए। आई होप मैंने कलर्ड करके आपको दिखा दिया। ये बड़ा बैग कोई और नहीं है, ये वोटिंग मशीन है। फुल फॉर्म है जी E V M, full form है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। जी आजकल तो जानते ही हैं, बटन दबा करके आप क्या कर सकते हैं, किसी भी पार्टी को वोट दे सकते हैं। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर क्या करता है, इन ऑफिसर्स को अपॉइंट करता है। ये ऑफिसर्स जाते हैं, यस, ये ऑफिसर्स जाते हैं और वोट करवाते हैं जी। और इनको भी किसके अंडर में रखा गया है, इनका नजर करने के लिए, पोलिंग ऑफिसर के ऊपर नजर करने के लिए डिप्टी कमिश्नर को अपॉइंट किया जाता है। ये जो डिप्टी कमिश्नर होते हैं ये रिटर्निंग ऑफिसर कहलाते हैं। रिटर्निंग ऑफिसर, हाँ, यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं रिटर्निंग ऑफिसर नीचे बने हुए हैं। ऊपर पोलिंग ऑफिसर बने थे, ये जो लेडीज दिख रही थी, और नीचे आप देखेंगे रिटर्निंग ऑफिसर। मैं आपको रिटर्निंग ऑफिसर भी दिखा देता हूँ। ये returning officer, returning officer magistrates होते हैं। हाँ, इनके पास पूरा पावर होता है। आइए इनके भी फंक्शंस के बारे में जानें। ये सारे चल रहे हैं फंक्शंस ऑफ इलेक्शन कमीशन। तो इलेक्शन कमीशन डेट भी अनाउंस करता है, फाइलिंग की डेट भी तय करता है कि कब लोग अपना नाम फाइल कराएंगे। जैसे मुझे चुनाव लड़ना है तो मुझे अपना नाम इलेक्शन कमीशन के पास जाकर अपना दर्ज कराना पड़ेगा, और ये डेट भी देते हैं कि कब हम अपना नाम वापस भी ले सकते हैं।
और हमारी सारी जानकारी, हमारा सारा एप्लीकेशन जिसमें हम लिख के देते हैं कि मेरा नाम क्या है, मेरी पूरी जानकारी सब किसको जमा करनी होती है, रिटर्निंग ऑफिसर को। ये रहे वो रिटर्निंग ऑफिसर। रिटर्निंग ऑफिसर इसकी स्क्रूटनी करता है, इसकी जांच करता है, चेक करता है कि सब सही है कि नहीं है। जब वो सब चीज़ सही पाता है तो वो ओके कर देता है। ये भी स्क्रूटनी भी करता है और वो उनके खर्चों पे भी नज़र रखता है। अगर इलेक्शन कमीशन को लगे कि कोई कैंडिडेट अपना मनी पावर, पैसे के बल पर चुनाव में लोगों को इन्फ्लुएंस कर रहा है, तो रिटर्निंग ऑफिसर उनसे स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट मांगता है, अर्थात खर्चों का ब्यौरा मांगता है कि आपने कितने खर्चे किए, और स्क्रूटनी करता है, उसकी जांच करता है, और गलत पाए जाने पर उसका इलेक्शन भी कैंसिल हो सकता है। Got it? तो बहुत ही पावरफुल ऑफिसर है किसी भी जगह के लिए returning officer. And last but not the least, function of election commission, advice देना। इलेक्शन कमीशन प्रेसिडेंट को भी एडवाइस दे सकता है, गवर्नर को भी एडवाइस दे सकता है। किस मामले में एडवाइस देना होता है? इलेक्टोरल मैटर्स के बारे में, कि मेंबर्स डिस्क्वालिफिकेशन कब होने चाहिए, इलेक्शन डिस्प्यूट कैसे सॉल्व करें, या अगर कोई इलेक्शन के बेसिस पे शिकायत करना चाहता है, कोर्ट में डिस्प्यूट करना चाहता है तो कैसे हो। तो इस तरीके से यह सारी जानकारी इलेक्शन कमीशन के अंडर में होती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये पूरा लेसन समझ में आ गया होगा, और समझ में आ गया है तो लाइक बटन प्रेस क्यों नहीं करते हो? और मैं रिक्वेस्ट करूंगा मेरे Rising Stars से क्लास नाइन्थ के लिए, क्योंकि नाइन्थ के स्टूडेंट्स मेरे पास बहुत कम हैं, और आप जानते हैं एनकरेजमेंट तो तभी होती है जी जब कोई लाइक करे, कोई एनकरेज करे जी। तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करो, और आपके लिए डेडिकेटेड ग्रुप बना रखा है सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। ग्रुप को जाएं, यस WhatsApp group को जाएं या Telegram Channel को जाएं, ज्वाइन करें। Notes भी, ये सारे चैप्टर का Notes, यस मेरे सारे चैप्टर का Notes उसमें अवेलेबल होंगे। तो thank you and love you, and one request, please share among your classmates and friends. Love you and आप बताइए अगला चैप्टर मैं कौन सा बनाऊं, मुझे बेसब्री से आपका इंतजार होगा। चलिए मिलते हैं अगले लेसन पे। So happy learning.